इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, मुझे पता है कि काफी लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन होगा, इस वीडियो को फोलो कर रहे थे, कि इतने सालों से मैंने वीडियो क्यों नहीं बनाई? सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों से हाथ जोड़ के माफी मांगता हूँ कि कुछ रीजन्स थे, उसकी वज़े से मैं नहीं बना पाया, इस वीडियो में हम चार इंपॉर्टन चीज़ को फोलो करेंगे कि एज़ो से क्या है, सबसे पहले हमें क्यों करनी है वो, कैसे करनी है और कहां से हमें मैट्रियल मनें जिससे हम आगे बढ़ पाएं? सबसे पहले मेरे माइन में एक question है आप लोगों से पूछने के लिए, क्या आप लोगों को पता है कि कहां से आपको content मिलेगा इसको बढ़ने के लिए, बिकॉज मुझे पता है आपको लोगों को ये तो idea लग जाएगा, क्यों करनी है certifications, क्या है, कैसे है, लेकिन कहां से करनी है? जब तक आप इस question के बारे में सोच रहे हैं, चलिए हम अपनी next bullet point पे चलते हैं, What are these Azure certifications? सबसे पहला question ये है, कि हमने करनी ही क्यों है Azure certifications? Because आज की date में, industry काफी rapidly change हो रही है, जो हमारे on-premises solutions चलते थे, वो सारे के सारे धीरे-धीरे cloud platform पे आ रहे हैं, इसलिए Azure certifications बहुत important है, और उनसे related knowledge रखना बहुत important है, यही मेरा पहला point है, कि जो Azure certifications को design किया गया है, it is as per industry standards. Second है, fit is millions for job roles. That means, जितनी भी jobs available है, information technology में, यह Azure certification वहाँ हर जगे आपको काम करेगा. Because जितने भी solutions हैं, जैसे मैंने अभी अभी कहा कि वो सारे के सारे cloud पे आ रहे हैं, तो this is very, very important for you. Third thing, अभी जो certifications Microsoft ने design की हैं, उनको तीन तरीके से design किया गया है, fundamental, associate, और expert level की certifications. Fundamental certifications के अंदर उन लोगों के लिए है, जो बिलकुल अभी अभी नया नया जिनोंने study शुरू किया है Microsoft certification में, या फिर IT में. Associate certification उन लोगों के लिए है, जिनके पास experience है, करीबन एक साल का, दो साल का, जो काफी new है, पर they still have experience. And expert certification उन लोगों के लिए है, जो दो साल या तीन साल, या पांच साल से जादा है, या दो साल से अटलीस जादा ही है. तो ये certification आपको काफी कुछ achieve करने में help करती हैं. चलि हम Microsoft certification की website पे चलते हैं, जहां पर इसके बारे में पूरी information दी गई है. सबसे पहले मैं यहां पर आपको बताना चाहूँगा, कि जैसे इन्होंने job role decide और design करके बनाया है, काफी helpful हो जाता है आपको choose करने में कि आपका सही path कौन सा है. सबसे पहले जैसे आपने यहां पर example देख रहे हैं, developer, administrator, solutions architect, functional consultant, ये चाट आप के job role दे रहे हैं, बाकि कई job roles में, तो उनके base पे certification कौन-कौन सी available हैं, आप simply इन पर click करके links पे information ले सकते हैं. तो जैसे जैसे मैंने अभी बताया कि fundamental, associate, expert certifications available हैं, तो इनको देखने के लिए हम इनके link पे, जो नीचे links है, fundamental, associate और expert level, मैंने वहाँ पे already click करके, यहाँ पे मैंने open कियो हैं, जैसे आपको बताने के लिए. Fundamentals के अंदर ये 4 certifications available हैं, लेकिन अगर आप specific job role के base पे जानना चाहते हो, you can select this job role, और वहाँ पे आप select कर सकते हो, कौन सी job role आपकी है, या आपका interest है, जिसके base पे आपको certification path select करना है. Same way, आप technology भी choose कर सकते हो, जिसके through, जो Microsoft at least offer कर रहा है आपको, उसके base पे आप आगे बढ़ सकते हो. The same thing, अगर हम बात करते हैं associate level की. Associate level में हमारे पास बहुत सारी certifications available हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं, तो हमने इन में से right certification चूज़ करनी हैं हमारे लिए, जो हमें help करें आगे बढ़ने में. और जब आप associate level कंप्रीट कर लेते हैं, तेन आपका last बसता है expert level, जिसमें आपको limited certification दिख रही हैं, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा important है. Website की link आपको वीडियो में से भी मिल जाएंगे, और मैं कोशिश करूँगा कि description में भी आपके लिए लिखतूँ. Let's move back to our points. So, जो ये certification मैंने आपको बताई हैं, अगर हम ये करते हैं, definitely आपको workspace recognition मिलेगा. और आप HR के hiring उसमें भी जो कहते हैं, लिस्ट में जो उनकी choose list होती, उसमें भी आपका नाम आ सकता है. Kind of confirmation ये में ही तरफ से, because आज की date में everybody is looking for cloud computing knowledge. जितने भी HR जिनके साथ interview मैंने conduct किया हैं, because currently मैं Microsoft में हूँ, और हम like my interview भी conduct करता हूँ, काफी candidates के साथ. So, उनमें हम एक बहुत important चीज़ देखते हैं, criteria देखते हैं, क्या उनके पास cloud platform की knowledge है, और अगर नहीं है, so what knowledge they do have about cloud computing, तो हम उससे कही न कहीं जोड़ते हैं, especially in India, वहाँ पर तो काफी ज्यादा इस चीज़ का boom चल रहा है, कि Office 365 लर्न करो, Azure लर्न करो, तो इसलिए ये जो certifications हैं, ये आपको recognition दिलवाएगा, yes, you are certified and you have the right knowledge for the right industry. अभी हम next में चलते हैं, कि like why you actually need them, आपको ये चाहिए ही क्यों, इसका फाइदा क्या है, इन certifications का, सबसे पहले, ये आपको deep knowledge देता है, deep knowledge का मतलब, मैं ये नहीं कहूँगा कि, आप simply online जाओ, आजकल इंडिया में काफी लोगों का मैंने देखा है, dump पढ़ते हैं, dump पढ़ते हैं, examinations देते हैं, and that's all, that's all, वो help नहीं करेगा, if you want to grow, अगर आपको इंडिस्टी अप जाते हो, और किसी job role पर आशाइन होता है, and when you don't know, really other people think about you, ये है तो certified है, और इसके पास knowledge भी होने चीए, इसको तो कुछ आता ही नहीं है, तो उनको idea लग जाता है, you give the certification from dumps. अगर आप इन certifications को seriously follow करते हैं, then you will definitely gain a very deep knowledge about every single thing available for Azure or whatever the job role you are fit in. Next is, यह certifications आपको experience भी देते हैं और technology implementation कैसे करने हैं, वो भी देते हैं. क्योंकि आज की देते में सिर्फ on-premises structure नहीं चल रहा है, everybody is looking for, moving forward, their infrastructure to cloud. बिकास तो मैं परस्नली अद्मिनिस्ट्रेटर का बन्दा हूं, I mean I don't have much experience about developer, I do have knowledge but associate level, expert level पे नहीं है, but administrator level पे I have done an expert certifications. So, मुझे पता है कि, when people ask me to deploy their solution or migrate their solutions from on-premises to cloud, कितनी problems आती हैं, कितने issues आते हैं, तो जब तक आपके पास certifications के साथ साथ knowledge नहीं है, आप कहीं न कहीं पीछे रहा जाएंगे, तो यह certifications आपको वो point को touch करवाएगा कि, yes, these are the points जो आपको याद रखने हैं, when you do a live migration, यह points आपको तब याद रखने हैं, जब आप कोई solution deploy कर रहे हो Azure में, इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूँ, आपकी productivity भी increase होती है, वो कैसे होती है, because आपको on-premises की knowledge तो है, मैं उन लोगों की बात करा हूँ, they are already, you know, doing a job as an administrator, और वो काम कर रहे हैं कि infrastructure चल रहा है, servers चल रहे हैं, network चल और website चल रहे हैं, वगेरा वगेरा, लेकिन अगर आपके cloud computing की knowledge है, तो आपकी organizations को third party से contact करने की जरुवत नहीं है, they will directly talk to you, कि यार, hey, मुझे ये करना है, क्या तुम कर सकते हो, and when you do these things, they believe in you, they like you, and of course, आपके price, जो आपके salary है, वो हाई कोने के chances रहते हैं, आपको awards मिलने क chances ज्यादा रहते हैं, और जितने भी जो भी अच्छे points मैं सोच सकता हूं, वो सारे productivity में मैं हमेशा लाता हूं, कि like, job तो है, productivity is about, you can do multiple things at the same time, तो वो ही चीज़ है, cloud computing भी आप समार रहे हो, infrastructure भी, but this will also help you, now, let's move forward with the next option, that is job roles, work focus, obviously, आप किसी भी job role में हो, ये certifications आपको recognize करे है, और आपका work focus हो सी पर लाएगा, because अगर मान लीजिए कि आपको कोई और जोब असान की जाएगी, so they will get to know, कि यार इसने ये certification नहीं की है, इसके पास ये knowledge में भी नहीं हो सकती, अगर है, that is an added advantage, अगर नहीं है, तो वो आपको इस चीज़ के लिए free कर सकते हैं, I hope you get my point, so that is very important, why you need them, not just for recognition, I think in every 360 way you need it, knowledge, salary hike, recognition, hiring, हर तरीके से आपको चाहिए ये, चलिए, now move forward with the next bullet point, कि हमने ये करना कैसे है, ये Azure certifications को अचीव कैसे करना है, वैसे तो बहुत सारी तरीके हैं, जैसे कि online article पर के, forums पर के, ये instructions पर के, आप learn कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी difficulty हो step by step नहीं बता रखा होता, तो the best way I can think of is, read books and practices, आप किताबे पढ़िये, उसमें जो step by step instructions दे रखी हैं, उनको follow करिये, और learn करिये, बहुत अच्छा तरीका है and very pretty good way, the second option जो इंडिया में काफी famous है, go to the private organizations and learn from experts, जो की एक अच्छा तरीका भी है, because उन लोगों को जिनके पा सकते हैं और वहाँ पर वो आपकी help भी कर सकते हैं, the third point मैं ये समझ सकता हूँ उन लोगों के लिए जिनके पास काफी पैसा है actually, अगर आपके पास money है तो आप अपना infrastructure build कर सकते हैं, आप server purchase कर सकते हैं, आप online subscription purchase कर सकते हैं और वहाँ पर अपना infrastructure build कर सकते हैं, जो की काफी अच्छा तरीका है practice करने का और experience और knowledge gain करने का, जो last option मैं समझ सकता हूँ काफी interesting और काफी popular है आज की दिनों में, कि watch online trainings, कि आपको किसी institution में जाने की जरूवत नहीं है, online trainings available, because वो भी वही बताते हैं, the only difference is, expert available नहीं होता है, लेकिन इन सब चीजों को करने में cost involved होती है, प और आज की date में little bit, जो थोड़ी बहुत crisis चल रहे हैं, इंडिया में, तो money की problem है, तो definitely एक सही platform है YouTube, Vimeo, Daily Motions, because I think मेरी knowledge के साब से सब के पास 4G, और at least एक internet connection तो है ही healthy वाला, तो वहां से वो easily learn कर सकते हैं, और implement भी कर सकते हैं solutions, तो इस video series के थूर मेरा target यही है, और specially उन ल enough resources नहीं है, या वो knowledge नहीं gain कर पाते, लेकिन इस video को series को follow करके, आप at least आपको पता लगेगा कि कौन-कौन से options available हैं, कहां कौन से points हैं, जो आपको ध्यान रखने हैं, and क्या basic concepts है, चीजों को याद करने के लिए, चलिए, now we will move forward with our last bullet point from where we can start, हम कहां से शुरुआत कर सकते हैं मेरे पास पहला bullet point है, जो कि choose your own path for your interest, because ये भारत में बहुत अजीब सी situations बन जाती हैं, कभी-कभी कि जिसको आप जानते हैं, या आपके कोई relative हैं, वो किसी अच्छी position पे हैं, तो आप भी उसी को follow करने की कोशिश करते हैं, you are try to build interest की forcefully कि यार उसने किया, तो मैं भी वही क आपको लगता है कि मेरे को infrastructure build करना है, उसको protect करना है, troubleshooting करनी है, go to administrator, आपको लगता है कि मुझे organization के लिए, बड़े-बड़े enterprises के लिए मुझे infrastructure design करना है, apps design करनी है, तो solution architect, तो काफी job roles available है, अगर आपको guide करना है किसी को, you can also become a consultant, तो काफी options available हैं आपके पास, so मेरा पहला suggestion है, आप अपना interest चुनिए, और वहाँ पर अपना right effort लगाए, अचीव करने के लिए, दूसरा, learn and grow, मेरे पास तीन important point है, जिनको मैं आज तक follow करता हैं, सबसे पहले, understand the technical concept, क्योंकि मैंने कुछ लोगों को देखा है, वो पढ़ने भी जाते हैं, या पढ़ते हैं, तो वो concept नहीं जान पाते हैं, कि चलो करतो रहे हैं, शायद उसका purpose भी समझागे, लेकिन actually क्यों कर रहे हैं वो, उसका कहा help लगेगा, वो जाधा knowledge नहीं कर बाती है, तो please try to gather as much as basic information and concept, जो clarification रहता है, वो होना चाहिए आपके पास, second, concept जब clear हो जाता है, the next step आता है, deployment and implementation, अब बात आती है, practices की, उसको practice कितनी बार करें, मेरा personal suggestion है, किसी को copy मत करें, अगर आपको नहीं आता, कोई बात नहीं, try to do it again and again, fail होंगे, दो बार होंगे, तीन बार होंगे, it's fine, लेकिन at the end of the day, आपको बन जाएगा, आपको पता है, इस video को बनाने के लिए, मुझे 32 से 34 बार मुझ इसी की cheating के साथ आप आगे बढ़ जाएं, क्योंकि मैंने institutions में देखा है, इसलिए मैं आत बोल रहा हूं, so yeah, not for those people who really want to learn and grow, तो आपके पास जब practice आ जाते हैं, then third skill है, जो बहुत important है, troubleshooting skills, definitely मेरे experience के एसाब से, जब भी आप कोई चीज़ deploy करते हैं, आपको definitely कोई ना कोई प forums, वहाँ पर आप read कीजिए, लोगों ने क्या question post किये हैं, उसके base पे आप अपनी troubleshooting स्टार्ट कर सकते हैं, और जब आपकी troubleshooting skills बन जाएं, या फिर आप एक solution पर पहुंच जाएं उस problem के बारे में, then मेरी highly recommendation, एक request है, आप online forum को join कीजिए, और अपनी troubleshooting skills को share कीजिए people, worldwide, और दूसरा, आपको लोग भी जानेंगे, और third important thing, आपके खुद के skills भी काफी developed होंगे इसके अंदर, मैं इतना जानता हूं कि Microsoft ने अभी recently technical forums पे बना रखा है कि, you can join them free, and help people, अगर आपके पास solution है तो, और आपके पास कुछ gold points, silver points, bronze points बनते रहते हैं, और आपको recognition मिलत Microsoft की तरफ से, same way I think other organizations भी करते होंगे, तो I highly encourage everyone to do it, second thing, do certifications to rise, definitely, अभी हमने जो पढ़ा ये, मैंने जो पढ़ा ये, मैंने जो एक basic idea दिया है कि हमने करना क्यों है, तो certifications बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं कि knowledge आ गया, आप काम पे लगए, yes, it is good, absolutely good, but if you have the certification, then you have all the right to say, कि हा, म मेरे पास knowledge है, मैं ये कर सकता हूँ, confidently, and the last thing is, हमारे इस video series के अंदर, मेरा जो प्लान है, वो है, Azure Solutions Architect का, जो directly based है, administrator का, जो डारेकली बेस्ट है, administrator का, जो ये लोगों के लिए, तो I apologize for other people, but yes, मेरे पास developers का, like you know, not an advanced level, but intermediate level knowledge है, मैं कोशिच करूँगा उसको भी share करने का, but yes, जो ये video series है, इसमें आप इसी चीज़ को step by step learn करेंगे, और मैं पूरी कोशिच करूँगा आपको, जितना भी मेरा experience है, वो मैं आपको दे पाहूं, और आप उसे सीख पाए, in a real time scenario, so guys, that will be all for today, and till next video, take care of yourself, have a good time, peace.